दोस्तों, अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स आपको अगर Bonus Share इशू करते हैं और अपने share का स्प्लिट करते रहते हैं और साथ ही साथ डिविडेंड भी देते हैं, कंसिस्टेंट डिविडेंड प्रोवाइड करते हैं आपको, तो ऐसे स्टॉक्स में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में हमको मल्टी बैगर रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाने में बहुत ज़्यादा यहाँ पे एफर्ट लगता है और रिसर्च करने के बाद ही हम आपके लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं। ये नहीं कि हमने न्यूज़ देखी और कोई भी न्यूज़ लेके हम यहाँ पे चिल्लाने लग गए कि भाई ये share बाई कर लो करके वारे न्यारे हो जाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए और वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मोटिव हमारा तभी पूरा होता है जब आप इन्फॉर्मेशन यहाँ से गैदर करके जाते हैं। ये नहीं कि बस आपने वीडियो फॉरवर्ड कर करके स्टॉक्स के नाम देख लिए, ठीक है। तो स्टॉक्स के नाम देखकर आपको ये नहीं समझ में आएगा कि भाई स्टॉक में करना क्या है, आपको ये भी समझना होगा कि हमने क्या बता रखा है उस पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में। तो दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है सन Retail लिमिटेड, चौबीस रुपये अस्सी पैसे के आसपास ये ट्रेड कर रहा है और इन्होंने अनाउंस किया है Bonus Share और साथ ही साथ share split भी। अब देख सकते हैं जो फेस वैल्यू इनकी दस है उसको ये स्प्लिट करके फेस वैल्यू एक में कर दे रहे हैं। तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस की इसकी एक्स डेट है। Bonus Share ये इशू कर रहे हैं थ्री इस टू फाइव की रेशियो में, यानी कि हर पाँच share एग्जिस्टिंग, अगर आपके पास पाँच शेयर्स हैं तो आपको तीन शेयर्स बोनस मिलेंगे, यानी कि अगर आपके पास पाँच शेयर्स हैं तो आपके पास आठ शेयर्स हो जाएंगे बोनस की वजह से। और share split यहाँ पे जो हो रहा है वन इस टू टेन की रेशियो, यानी कि हर एक एग्जिस्टिंग share हो जाएगा दस शेयर्स, ठीक है। ये तो बात हो गई यहाँ पे इन्फॉर्मेशन, बट हमें ये समझना होता है कि भाई क्या वाकई में फंडामेंटल्स इसके अच्छे हैं। तो यहाँ पे हम देखें तो डिविडेंड पे आउट बिल्कुल नहीं करें, कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे आउट नहीं कर रहे हैं और फाइनेंशियल्स इनके उतने स्ट्रांग नहीं हैं। आप देख सकते हैं फाइनेंशियल्स में रेवेन्यू हमेशा इनकी डिक्रीज़ की है। ट्वेंटी एटीन में साठ करोड़ पैंसठ करोड़ रुपए के आसपास रेवेन्यू थी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में यहाँ पे केवल डेढ़ करोड़ रुपए के आसपास रह गई है और प्रॉफिट बिफोर टैक्स तिरालीस लाख रुपए का था ट्वेंटी एटीन में और यहाँ पे नेगेटिव प्रॉफिट हो चुका है। तो आप ही कमेंट करके बताइए कि भाई ऐसी प्रॉफिटेबल कंपनी में क्या आप इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे जो कि अपने स्टॉक पे Bonus Share भी इशू कर रही है और अपने स्टॉक प्राइस का स्प्लिट भी कर रही है, ठीक है। और साथ ही साथ इसका बिजनेस भी देखिए कि भाई बिजनेस करती क्या है, आने वाले समय में क्या बिजनेस सस्टेन कर पाएगा। तो जरूरी नहीं कि कोई कंपनी Bonus Share इशू कर रही है तो उसके फंडामेंटल स्ट्रांग हो हमेशा, इसलिए हमें फंडामेंटल एनालिसिस जरूर कर लेनी चाहिए किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने से पहले, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं केमक्रक्स एंटरप्राइजेज लिमिटेड के बारे में, जिन्होंने कि Bonus Share यहाँ पे अनाउंस किया है, ठीक है। अब यहाँ पे चार सौ पच्चीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और टिकर टेप पे बेसिक इन्फॉर्मेशन देखें तो करंटली ये स्टॉक अंडर वैल्यूड की जोन में आता है। हालांकि यहाँ पे पी रेशियो ट्वेंटी टू के आसपास हो चुका है, सेक्टर का पी रेशियो ट्वेंटी थ्री के आसपास है। ये स्मॉल कैप की कंपनी है, केमिकल सेक्टर की कंपनी है।
और यहाँ पे देखें तो A S M G S M की लिस्ट में नहीं है और प्रमोटर शेयर होल्डिंग की प्लेजिंग नहीं हो रखी है। अब ऑल टाइम चार्ट इसका देखते हैं तो आप ऑल टाइम चार्ट पे देख सकते हैं कि शानदार 1809 परसेंट के आसपास रिटर्न्स दिया है। तो ये कंपनी ग्रो कर रही है और ग्रो करने के बाद इसका स्टॉक प्राइस ऐसे लेवल पे पहुंच चुका है जहां से हाँ भाई जस्टिफाई होता है कि भाई Bonus Share इशू कर सकते हैं और ये भी जस्टिफाई होता है कि अगर Stock Split करना है तो वो भी कर सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं the board considers the issue of allotment of bonus shares in the ratio two is to one, यानी कि हर एक एग्जिस्टिंग share पे दो share आपको बोनस मिलेंगे। तो अगर आपके पास एक share है तो at the end of bonus issuing आपके पास तीन शेयर्स हो जाएंगे। बट यहाँ पे देखिए subject to approval of share holders in the issuing annual general meeting, तो एजीएम मीटिंग में ये डिसाइड हो जाएगा कि भाई Bonus shares मिलेंगे या नहीं। तो यहाँ, यहाँ पे 99% चांसेस ये है कि ये Bonus shares मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए consistently dividend paying company, face value यहाँ पे 10 का है, तो आने वाले समय में Stock Split भी इसमें हो सकता है। प्रॉफिटेबल ये कंपनी, हालांकि कैश फ्लो नेगेटिव है, बट पेट्रोस्की स्कोर यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है। अब ध्यान से देखिए तो ग्राहम नंबर एक सौ चौंसठ का करंटली ये थोड़ा महंगे रेट पे मिल रहा है, हालांकि पी के हिसाब से और सेक्टर पी के हिसाब से आप इसको करंट रेट्स पे भी बाई कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। यहाँ पे डेट देखें तो केवल 1 करोड़ का डेट है, डेट टू इक्विटी 0.06 है, फेलियर के चांसेस बहुत ही कम है और पीजी रेशियो भी यहाँ पे 0.60 है, तो पीजी के हिसाब से भी ये अंडर वैल्यूड की कैटेगरी में आता है। प्रमोटर शेयर होल्डिंग यहाँ पे 73% के आसपास देखने को मिल रही है, जो कि एक हैंडसम प्रमोटर शेयर होल्डिंग है। और सेल्स ग्रोथ यहाँ पे देखें 20% की रही है पिछले 7 सालों की। तो ओवरऑल फंडामेंटल्स इसके बेहतरीन है और इसका जो बिजनेस सेगमेंट है आने वाले समय में उसके हम ज़बरदस्त ग्रोथ की उम्मीद कर रहे हैं। यहाँ पे देखें तो केमिकल सेक्टर की कंपनी होने के साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि बल्क ड्रग्स एपीआई मैन्युफैक्चर करती है और साथ ही साथ डाइज भी मैन्युफैक्चर करती है और पिगमेंट्स भी यहाँ पे प्रोड्यूस करती है, जो कि बाकी कंपनियों के द्वारा इस्तेमाल की जाती हैं। ठीक है, यहाँ पे बात कर लेते हैं एक कंसिस्टेंटली अच्छा खासा डिविडेंड पेइंग कंपनी की, जो कि है Clariant chemicals India limited. Dividend yield इसका देखिए कितना बेहतरीन, 11% के आसपास डिविडेंड यील्ड, एक ज़बरदस्त डिविडेंड यील्ड होता है एक पाँच सौ चौरासी रुपये के स्टॉक प्राइस के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनी कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे करने के साथ ही साथ इसका फेस वैल्यू जो है 10 का है, तो आने वाले समय में Stock Split हो सकता है। प्रॉफिटेबल ये कंपनी, हालांकि कैश फ्लो नेगेटिव है, बट पेट्रोस्की स्कोर लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है और ग्राहम नंबर 600 का 15 का है और करंटली डिस्काउंट रेट पे मिल रहा है ग्राहम नंबर के हिसाब से। डेट बिल्कुल है ही नहीं इस कंपनी के पास, 0.53 करोड़ रुपए के आसपास डेट है, डेट टू इक्विटी बिल्कुल जीरो है और प्रमोटर शेयर होल्डिंग यहाँ पे 51% के आसपास है। बट यहाँ पे पीजी रेशियो देखिए तो नेगेटिव पीजी रेशियो है, तो आने वाले समय में हो सकता है कि इसमें नेगेटिव ग्रोथ भी आपको देखने को मिल सकती है। तो ओवरऑल क्लैरियंट केमिकल्स एक अच्छा खासा डिविडेंड पे आउट करती है पर share, तो इसको लॉन्ग टर्म के लिए हम पैसिव सोर्स ऑफ इनकम के लिए भी रख सकते हैं अपनी पोर्टफोलियो में।
डिविडेंड से ही अच्छी खासी इससे हमारी अर्निंग होती रहेगी कंसिस्टेंटली। सिमिलर कैटेगरी का स्टॉक है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, जो कि एक अच्छा खासा डिविडेंड पे आउट करता है, दस परसेंट के आसपास डिविडेंड यील्ड है, फेस वैल्यू भी इसकी दस की है और केवल सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक प्राइस यहाँ पे मिल रहा है। हालांकि डेट इसका एक लाख आठ हज़ार करोड़ रुपए के आसपास है, बट एसेट्स इनके पास एक लाख सोलह हज़ार करोड़ रुपए के आसपास है और इसी वजह से जीरो पॉइंट नाइन सेवन के आसपास डेट टू इक्विटी निकल के आती है। तो डेट ज़्यादा होने के बाद भी डेट टू इक्विटी कम है, तो फेलियर होने के चांसेस कम है इसके। और पीजी रेशियो भी देखिए यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री टू है, तो पीजी रेशियो के हिसाब से ये अंडर वैल्यूड की कैटेगरी में आता है। ठीक है, यहाँ पे ग्राम नंबर भी देखिए दो सौ अड़तालीस का ग्राम नंबर और फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट पे ये स्टॉक मिल रहा है। तो ये बेहतरीन स्टॉक है और कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे आउट करता है, तो इसको पोर्टफोलियो में डिविडेंड के लिए रखा जा सकता है। पेट्रोस्की स्कोर भी देखिए लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल फिट बैठता है। ठीक है, रेडिंगटन इंडिया लिमिटेड, जिसके बारे में रिसेंटली हमने इन्फॉर्मेशन दी थी, आप लोगों से शेयर की थी, इसका एक्स बोनस डेट यहाँ पे आ गया अठारह आठ दो हज़ार इक्कीस, यानी कि अठारह अगस्त दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले आपके पोर्टफोलियो में रहता है, तो हर एक शेयर पे आपको एक शेयर यहाँ पे बोनस मिलेगा, आपके पास दो शेयर्स हो जाएंगे। ठीक है, तो ये इसके बारे में हमने डिटेल ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दे रखी, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट के लिए। चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं एपीएल अपोलो ट्यूब्स के बारे में। सत्रह सौ अट्ठावन रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। हालांकि यहाँ पे देखें तो करंटली ओवर वैल्यूड भी है और एएसएम लिस्ट में भी है, एफडी से ज़्यादा रिटर्न्स दे रहे हैं। डिविडेंड यील्ड इनका यहाँ पे निकल के नहीं आ रहा, बट हम डिविडेंड यील्ड के लिए यहाँ पे देख लेते हैं कि भाई इवेंट्स क्या हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंसिस्टेंटली डिविडेंड तो पे आउट कर रहे थे ट्वेंटी नाइनटीन तक, उसके बाद से दो साल इन्होंने स्किप कर दिया है डिविडेंड। अब ये देखना होगा कि इस साल ये डिविडेंड पे आउट करते हैं या नहीं। तो हमेशा आप ध्यान रखिए कि अगर तीन चार साल के लिए consistently dividend pay out miss कर रही है कंपनी, तो हमें रिकंसीडर करना होता है उसको कि अपनी पोर्टफोलियो में रखना है या नहीं। हालांकि अगर देखें तो हम देख सकते हैं कि इन्होंने ट्वेंटी ट्वेंटी में अपने स्टॉक का स्प्लिट कर रखा है, तो जो फेस वैल्यू दस था उसको फेस वैल्यू दो में स्प्लिट कर दिया है और सीधे सीधे ये जो शेयर प्राइस है यहाँ पे आठ हज़ार रुपये के आसपास हो जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त यहाँ पे चेंजेज होते हैं because of share split और bonus shares किसी भी स्टॉक में, किसी भी कंपनी में। ठीक है, यहाँ पे हम देख सकते हैं रेवेन्यू में ग्रोथ के साथ ही साथ कंपनी प्रॉफिटेबल में भी ग्रोथ कर रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जस्ट डबल प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का स्टॉक प्राइस ज़्यादा होने के बाद भी ये कंपनी हमें एक अच्छा खासा रिटर्न्स देने की ताकत रखती है ईयर ऑन ईयर। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो छः अगस्त दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे मीटिंग है उसमें कंपनी कंसीडर कर सकती है Bonus Share इशूइंग के लिए। तो ऑलरेडी Stock Split हो चुका है लास्ट ईयर, बट यहाँ पे आपको bonus shares भी देखने को मिल सकता है इस पर्टिकुलर कंपनी में। तो यहाँ से अगर Bonus Share इशू होता है और डिक्लेरेशन होता है तो आपको एटलीस्ट दस पंद्रह परसेंट शेयर में मूवमेंट देखने को मिल सकती है।
अच्छा share होना चाहिए, फंडामेंटली स्ट्रांग होना चाहिए, तब ये आपको मोमेंट देखने को मिलती है। ये नहीं कि आप किसी भी स्टॉक में Bonus Share इशू किए जा रहे हैं और किसी भी अपने स्टॉक का स्प्लिट किए जा रहे हैं जिसके कि फंडामेंटल्स अच्छे नहीं हैं। तो यहाँ पे देखें तो हम डिविडेंड आपको देखने को नहीं मिल रहा है और फेस वैल्यू यहाँ पे दो का है, साथ ही साथ कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो यहाँ पे नेगेटिव है, बट पेट्रोस्की इसको लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है और डेप्ट केवल 520 करोड़ का है, डेट टू इक्विटी 0.31 है, फेलियर के चांसेस बहुत ही कम है। दो सौ सत्तानवे रुपये का यहाँ पे ग्राहम नंबर और करंटली आठ गुना महंगे दाम पे मिल रहा है। तो ऐसे स्टॉक्स में आपको देखना होता है कि भाई बिजनेस क्या है, और कुछ स्टॉक्स कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं जिनमें कि हमेशा आपको ग्राहम नंबर कम देखने को मिलेगा, हमेशा वो कंपनियां ओवर वैल्यूड रहेंगी अपने करंट प्राइस पे। ठीक है, यहाँ पे पीजी रेशियो के हिसाब से भी ओवर वैल्यूड माना जाएगा, 2.45 के आसपास पीजी रेशियो है। सेल्स ग्रोथ यहाँ पे देखिए 20% के आसपास ओवरऑल देखने को मिल रही है। प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे थोड़ा सा कम है, 37% के आसपास प्रमोटर शेयर होल्डिंग देखने को मिल रही है। ठीक है, तो ब्लाइंडली किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट नहीं कर देना होता है। ब्लाइंडली हमें जस्ट की because की बेस्ड ऑन न्यूज़ की किसी ने डिक्लेयर किया है बोनस इश्यू, किसी ने डिक्लेयर किया है डिविडेंड, या किसी ने Stock Split किया है, तो हम दौड़े दौड़े भीड़ के पीछे जाके बाई कर ले स्टॉक को। हमें ये भी देखना होता है कि क्या वाकई में जो Bonus Share डिक्लेयर किया है वो Bonus Share डिक्लेयर करने लायक है या नहीं, क्या वाकई में उसके फंडामेंटल्स अच्छे हैं या नहीं। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, जिसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे एक छोटा सा डिस्क्लेमर कि भाई किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं रहता कि आप ब्लाइंडली इन स्टॉक्स में जिन स्टॉक्स के बारे में हम डिस्कशन कर रहे हो बाई करिए, अपनी पोर्टफोलियो में रखिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकें stock market में।